वाट्सुप गाईज, वेलकम बैक विडियो में हम देखने वाले हैं ये पड़ी लिखी पाकिस्तानी खातून है तो ऐसा ये सर्केस्टिक वेम है कुछ ना कुछ तो भीया तगड़ाई मतला इंट्रू में कुछ बवाल मचा होगा तो इंडिया मीडिया लेटेस चैनल से है देखते हैं आज किसने किस तटेजस्वी हरकतों से अपना इंटरिवी दिया है उसे वीडियो का एक मिलिया है डिस्कुश में चैनल बनाए हो तो प्लीज सब्सक्राइब वीडियो कर दे लाइक 1,2,3, लेट्स गो कि ये खातुनों के दिल में आकर चल क्या रहा है ये हिंदुस्तान को किस नजरिये से देखती है तुम्हें ज्यादा समय नहीं लेता सीधा चलते हैं पाकिस्तान पहले जी फिर नो फिर नॉट इंटरस्टेट इंडिया के बारे में आपका क्या राय है इंडिया कैसा कंट्री है इंडिया कंट्री मतलब इंडिया को बिल्कुल भी लाइक नहीं करती है वहां कि जो मुवीज होती है वहां का जो बहुत सारे भाई लोग कमेंट करके जाते हैं भाई पाकिस्तान में पाकिस्तानी तो बोलते ही बोलते हैं खासतोर से इंडियन भी बोलके जाते हथ तो यह होती है अच्छा हम भी आपको लाइक दिए भागो आच्छा कजब बेज जती है हम कहते है कि हम इस्लामी कंट्री है हम इंडिया को पसंद नहीं करते यह उसके साथ तालुकाद नहीं रखना चाते तो सौधी अरफ देखे कितना बड़ा हम से ज्यादा वह मजबी कंट्री है यह बड़ी हमारे क्यों अबड़ उनकी रिलेशन्स तो होंगे यह पॉलिटिक्स रिलेटेड लेकिन मैं अपनी पर्सनल आपको बता रहीं कि मैं पर्सनली उसको नहीं करते हैं कोई बात लए हमको घंटा फट नहीं पड़ते हैं होती है ना कि वहां पर मुसल्मानों के साथ अच्छा स्लूग नहीं हो रहा है या कुछ ऐसी चीज़े हैं जो हमारे बच्पन से यह चीज़े बताई गहीं है कि इंडिया के अच्छा कंट्री नहीं है लेहादा हमारा हुद यहीं बताई है क्या आपके माइंड में क्या चल करते हैं क्या करते हैं क्या करते हैं मैं स्टूडेंट की इंटरनेशनल लेशनशिप फिफ्ट समस्टर माशाला चाहिए बताएं कि हम आज इस टॉपिक में वीडियो बना रहे हैं कि पाकिसान किसी भी फील्ड में इतनी तेजी से ग्रोव नहीं करा जिस तरह दुनिया के द क्या आप समझते हैं पाकिसान का जो एजुकेशन सिस्टम उसमें कोई तब्रिया होनी चाहिए है हमारा जो एजुकेशन सिस्टम में वह तो बहुत ही अच्छा है मैंने आज तक जितने भी पाकिस्तानी वीडियो देखे आज तक किसी ने यह निगाए कि पाकिस्तान का आपको देना पड़ेगा और उसके वाले साब को रिवार्ड कोई नहीं मिलता आप जाओ मार्किट में आपको जॉब्स नहीं मिलेगी कम्पिटिशन बहुत ज्याद है जिसकी वज़ए से स्टूड़न्स वैसे ही रह जाते हैं और डिस हाड़ होते हैं और आउट उस चले जाते हैं हमारा बहुत जारा असासा जो पड़ा लिकाशन है वह बहुत सारे बाइर जाकर जॉब्स कर रहें जिसकी वज़ासे में रीजन यह है कि गौर्मन्ट को चाहिए वह अच्छी जॉब्स पर रवाइड करें स्टूड़न्स की यह जा हो गया जुन रहा हूं मैं बा बात करें ना तो सबसे में फैक्टर यही आता है कि स्टूड़न्स बहुत निकम्में कहले हैं जो भी है हमारे कम्में इस वज़े से हुए हैं में लिए उनके पेरेंट्स उनको सपोर्ट करते हैं वदाब उनके नंबर्स लगवा देते हैं तो मेरे फिया इसी वज़े से हो चैसले भी ठोड़ा बहुत बनाम है यही तो कहता हम मैं तुम्हारी पुरी कोव मी निकम्मी है पूरी पाकिस्तानी को जो है पूरी की dzisiaj नलायगा नली है 70 साल पहले तुमको एक मुल्क दिया था आज तुमने मुल्क को कहा पहुचा दिया एवरी पाकिस्तानी का जुम एक एक बाले ना ये करजे में किरा हुआ और अभी एक बिलियन डॉलर के लिए आई एम आपके आगे तुम तर ले कर रहे हो तुम्हारा परदान मंत्री पूरा लेट गया है तो बादे आपकी पूरी कोम ही नहीं है कराशनी को है जासे दुनिया के बाकी कर्टीज है वार पर रटा सिस्टम नहीं होता है तुम्हारा प्रफ्योंट्टर को प्रफिजिकल थेरमी में आपको बता लैब होनी चाहिए हमारी कोई लैब नहीं है क्यों करती है यां हमकरती नहीं है थे तीन साल से लारा लगाया आप अपना फीचर कैसे देख रही है आप पाकिसान के जाब तो मेरे नहीं है कोई भी जाब की अपर्चुनिटी तो बिल्कुल भी नहीं है तो बिल्कुल भी नहीं आप अंदाजा करी इतनी सैच्टुरेशन हो गई है ना फिजियो थरफी की हर गली में आपको कोई क्लीनिक नजर आएगा जॉब तो पिर मिली नहीं सकती है जो भी तो सिफारिश पेस पे होती है तो अब यही है कि यहां तो बाहर जाएंगे यहां कोई बिजिनस स्टार्ट कर लेंगे जाए स्टुरेशन है यहां पर उससे बात करें वह कहता कि यह मैं यह मुल्क छोड़के बाहर जाएंगे तो मुल्का क्या बनेगा फिर हमारे से वह तो कुछ पता नहीं है वह तो स्टुरेंट्स पे रिलाए करता है ना जिब हमारा सिस्टम में सब बन जुक है जाएट सी बात हर बंदा मजबूर जो आपनी मिलनी हम पढ़ते क्यों है कमाने के लिए जब कमाने के आप अधिया को कैसा समझते को इंडिया को कैसा कंट्री समझते हैं इंडिया को मैं एक लिजव करना चाती हूं प्तरगार जी मैं आपकी बात से घंडेन परिसेंट एगड हुँ phosphorus करते हो इंडिया को पसंद करने कि कर अपना गिरेबान अगर जांकर नहीं देखता ना तो जांकर देखता ही नहीं जिसकी वज़ा से आद भारत तबाही के दोहाने पर पहुंच चुक है इंडिया दुश्मन नहीं है इंडिया के जो बडिसरकार है वह नहीं चाहती पाकिसान के साथ अच्छे इलेशन बनाना लेकिन इंडिया के जो लोग है वह बहुत अच्छे हैं आपके माशाला काफी नॉलेज होगी अब यह पताएं क्यों आया हमारी तरफ से भी कुछ ऐसी हैं इसकी वजह से हमारी अपस में दुश्मनी है बिल्कुल ऐसी चीजे यह और जैसे जाना चाहिए वहां पर भी इंडियान को पाकिसान विज़र्ड करना चाहिए बिल्कुल करना चाहिए वह चाहते हैं और कुछ लोग आते वीजिए हैं अगर में अगर कर सकते हैं तो कि आ नहीं बेखान 2017 होगे नहीं होग इनकी तो पाकिसान डिलीवरी पाकिस्तान में दिलिवरी चुछ यह वाला यहां से जाता है तो वाया दुबई यह त्रेट क्यों बन्द है रहां कि नमक दो हम एक्सपोर्ट करते हैं वहां से लेता हैं यह ट्रेड पता नहीं कि वहां प्रकूर्ट करते हैं लेकिन यह इमरान खांसाब की गौवर्मेंट थ थोड़ा सा करेक्शन करना की 2019 भारत-पाकिस्तान के नमक लेता था चैन्दान नमक लेता था जो कि आपके शिंद हमें और बाते भारत पाकिस्तान का किसी भी प्रगाय हों नमक नहीं ले रहा और नमक के साथ आते ते छूँआ रहे तो हिंदुस्तान ने तो नहीं तो क्या आपकी सिम्म्मेदारी है आपकी जिम्मेदारी इन पाकिस्तानियों को अच्छे रिप्लाइब लिए प्र पाषितिव कीजिए लेकिन किजा है और पहले लेहंगा कॉन पुछाएगा पाकिस्तान में हम अधल मुझे उसलिह आगी कि कहीं कुछ देश्वेश मुझे दिए ओर चैलेदे देड़ा, मुझे देड़ को कि टीए आठेड, हमेदे पते हैं मुझेच नदेड़ राज इनकों इर लिए लिए सिर्ट लिए चीजने का चीजने जाया है जरिल नागम है? १ में भाले मुझे थे लिए मlar हम लोडे में बस्के लेकि लिए लोडे कर समय क Вас ऑफ यह कर सकता में, उत अछम में गादर की तारिफ लोड रोडेर लोडेर पीटसे है लोडेश्यमु मेर टारीजर्टेर, थीकले हूं आथ और गणा आपको है uh तो बोल भलू mgें आप एंगर मेरो ह 대박 यह तो इसरे लाओ से एंडाप लोगों तुछना तो भूजना कर दो है सबस्क्राइक यह दोब तो बाहExanding जिसी अपनीश टेहन बजबे मुझ लगता है कि लोगों को इंडिया के चैनल यूट्यूब पर देखने चाहिए लोगों के अपनी ही मीडिया को क्या दिखाए है उसे आप जज नहीं कर सकते है तो बी फ्रेंक यहां जमाराओट मेली कर सकते है मेली UP लेकिन मुझे सच में बहुत बुरा लगा उसके लिए कि उसको यार एक तो लहगा चाहिए क्पाइब शुति यह टो वन ही पेड़ा बनता है यार उसके लहगा को भुछा हो यह को बता यह लहगा को पना नगा बबबाइ टेकर